हेरात प्रांत हाली में चर्चा में रहा अफगानिस्तान का प्रांत है यहां पर भीशड भूकम पाया हजारों लोग इसमें मारे गए और कई गाउं तो तबाह हो गए 6.3 तीवरता का शक्तिशाली भूकम्प यहाँ पर आया हेराद प्रांत कहां इस्तित्थ है अफगानिस्तान में याद रखेगा CTBT Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty हाली में ये टीटी चर्चा में है क्योंकि रसिया ने कह दिया कि हम इस पर जो अभी पुष्टी हमारी उसको वापस लेने पर विचार कर रहे हैं दरसल CTBT है क्या ये सेउक्त राष्ट के द्वारा 1996 में अपनाया गया एक टीटी है हाला कि अभी तक यह लागू नहीं हो पाई है क्योंकि कई देशों ने या तो इस पर हस्ताक्षर नहीं किया है या फिर हस्ताक्षर कर दिया है लेकिन अभी पुष्टी नहीं किया है भारत न तो इसका हस्ताक्षर करता है अब पुष्टी का तो सवाली नहीं उठता अगर हस्ताक्षर नहीं हुआ है तो भारत कहता है कि देखे भीया हमको कोई भी इस तरह की संधी स्विकार नहीं है जो विभेद कारी हो विख्षित राष्टों की एक मानसेक्ता है कि जितनी सक्तियां रहें पर्मार सक्ति संपन वही रहें कोई और राश्ट कमजोर राश्ट पर्मार सक्ति संपन हो गया तो उनकी बात नहीं मानेगा। वो संप्रभु बना रहेगा उसको हम जब चाहें नउ उपनीवेश्वाद के अंधेरे में नहीं ढखेल सकते हैं। तो ऐसी विचार धारा होने की वज़से इस तरह की जो टीटियां बनती ही, संधियां बनती ही कहीं न कहीं, या तो उनके अंसार नहीं होगी जिसे अमेरिका के अंसार नहीं होगी तो उस पर ना साक्षर करेगा न तो उसकी बात मनेगा जैसे अनकलास बन गया है लेकिन चीन अपने अंसार चलता है 9-line उसने खीज़ दी है और वहां से वो नापता है पूरे समुद्र को और पूरे दक्षिणी चींसागर को अपना बोलता है, चोटी चोट टापू बना करके, तो अंतराष्टी संदियोूं का या तो लंगन करते हैं या फिर उसकी गलत व्याक्षi करते हैं, अपने अंसार, क्यों? क्योंकि वो परमार सक्ती संपन है या शक्ती संपन है, वो नही जैसा हमारी बात माने चट करता रहे हैं तो इसी तरीके से मान सेकता ऐसे देशों की होती है तो इस तरह की जो अंतराश्टी संधियां होती हैं उनके अंसार हुई तो ठीक है या उस पर पूरी तरीके से वो प्रभुत अस्थापित करके अपने अंसार ढाल लेती हैं उसको अ पानवादिकारों के बात करें, तो उगर मुसल्मानों पर अत्याचार करता है, चाइना खुले हम अपने नायरकों पर अत्याचार करता है, लोकतंत्र का कोई भी नामों निशान नहीं चाइना में, लेकिन वो जो सबसे बड़ी लोकतंतिक संस्था है, पूरे विश्वक की सह सामेकित्राष्ट सुरक्षा परिशत का स्थाई सदस्ध्ये हो तो जिसके पास शक्ती जिस की लाठी और उसकी भेंजिसके पास सक्ति हो उसके पास सब कुछ है कुल मिलाकर ये बात है तो भारत कहता है कि अगर लागू लागू करना ऐसी ट्रीटियों को तो पूरी तरीके से पारदर्शी होनी चाहिए और पक्च पाज पूर्ण नहों। समाब्द करना है तो जड़ से समाब्द करो न तो टेक्न लुड़ी टांस्वर करो न तो परवाड़ शक्ति का शांतिपूर उप्योग करो न तो तुम किसी तरीके से सन्य उप्योग करो हाला कि भारत परमाड पावर का परमाड शक्ति के सांति पुर्ण उप्योग का पक्षधर रहा है लेकिन वो कहता है कि अगर कोई गुंजाइश है कि आतंकवादी इस तरह की पध्धतियों के बारे में सीख करके इसका गलत इस्तमाल कर सकते हैं तो अगर समाप्द करना आए तो चर्से समाप्द करो जितना जखीरा है हतीयार होगा उसको समाप्द करो फिर बात करो टृटी की तो यह है उनिस ओ छानवे में अपनाय गया था और पाकिस्तान भी इस पर हस्ताक्षर करता नहीं शक्ति संतुरलन के लिए आउशक है अगर पाकिस्तान की दिश्च से देखें तो वो सही है अपनी जगह पे क्योंकि उसको कहीने के खत्रा है भारत से ऐसा होता है कि सामने वाला कितना भी अच्छा रहे व्यक्ति और वो शक्ति शाली है तो उसके बगल वाले को डर रहेगा कहीं न कहीं कभी ऐसा न हो ग्रोधित हो जाए और हमको ले डूबे तो इसके लिए अपनी शक्तियां वो बढ़ाता है तो यही हाल पूरे विश्व में है तो उन्निस सो चानवे में इसको अपनाय गया था अभी तक यह लागू नहीं है कई देशों ने पुष्टी नहीं की है कई देशों ने हस्ताक्षर नहीं किया है और कई देशों ने हस्ताक्षर कर दिया है अभी पुष्टी पर कभी हाँ कभी ना वाली स्थिती रही है CTBT दरसल पर्मार हथियारों के सैन उपयोगों और शान्ति पूर्ण उपयोग दोनों ही तरीकों पर प्रतिबंध लगाने की बात करता है पूरी तरीके से पूर्ण प्रतिबंध की बात करता है यहां उन लेखनी है कि NPT 1970 को जो लागू हुआ था पर्मार अप्रसार संधी यह कहती थी केवल शान्ति पूर्ण उपयोगों के लिए अगर देखो तुमको पर्मार हथियार रखना है न या पर्मार प्रद्योकी रखनी है तो रखो लेकिन केवल शान्ति पूर्ण उपयोगों के लिए होना चीए शांत्पूर प्योग मतलब जैसे उर्जा के लिए हो गया भारत तो पक्षदर रहा है इसका लेकिन भारत ने फिर भी हस्ताक्षर नहीं किया इस पे क्योंकि कहता है कि एक जनवरी उन्नीस सो सरसथ तक जितने राष्ट परमाण सक्ति संपन्न है वही बने रहेंगे अर्थात अन्य राष्ट जो है वो परमाण हतियारों का परिक्षण नहीं कर सकते हैं अर्थात पूरी तरीके से डिपेंड रहेंगे इन चार-पांच राष्टों पे सेंगतराज अमेरिका रूस जैसे राष्टों पे डिपेंड रहेंगे बारत ने का अच्छा जाओ तेल लेने तो यही व्योस्था तो चलती आ रही सदियों से अभी और खतरनाक और भयावा बनाना चाहते हो मलब चार-पांच कंट्रीज रहेंगी पूरे विश्व को वही चलाएंगी अपने हिसाब से पहले तो ऐसा नहीं रहता था चलो परमाडव सक्ति समपन नहीं रहते थे तो हतीयारों से उनका मुकावला हो सकता था लेकिन अब समप्रभुता की रख्षा कौन करेगा अगर चार-पांच राष्ट परमाडव हतियार रखेंगे और सभी राष्ट कमजोर रहेंगे तो कभी भी किसी को दबाये जा सकता है, अपने नेड़े मनवाये जा सकते हैं, तो भारत ने परिक्षन किया, देखा देखी पाकिस्ताने का बड़ा भाई करेगा तो हम कैसे पीछे रह सकते हैं, भाईया कर रहे हैं तो हमको तो कर रहे ही करना है, तो उसने भी किया, वो भी अपनी जगह सही था तो भारत इस तरह की विभेद कारी संधियों का हमेशा खिलाफत करता रहा है किसी के दबाओ उने पढ़ करके अपने अनुसार अपनी संप्रभुता की रक्षा के लिए हमेशा बड़े निर्णे भारत में लिये हैं तो ये याद रखेगा कि 1996 CTBT और 1970 NPT ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी हैं हाली में भारत निकिस देश के साथ उरजा शेत्र में सहयोग के लिए समझोता किया तो सौधी अरब के साथ फैक्ट है याद रखेगा GST काउंसिल की 92 बैठक कहां पर आयजित हुई नई दिल्ली मायजित हुई आपको बता दें GST परिशद ये समिधानिक निकाय हैं समिधान के अनुच्छे 289 A में इसका उलेख है प्रावधान किया गया है 101 में समिधान शंशोधन अधनियम 2016 के द्वारा इसको समिधान में जगा दी गई इसकी सबसे अच्छी विशेष्टा है कि सहकारी संगवाद को ये पूरी तरीके से स्थापित करता है क्यों इसकी अध्यक्सता वित्मंती करती हैं और इसके जो प्रतनदी होते हैं वो राज्यों के प्रतनदी होते हैं राज्य के मुख्यमंत्री हो गये ठीक इसमें राज्यों को जादा वेटेस दिया गया है, तो GST परिशत की इसलिए काफी इस दिश्ट से तारीफ होती है, गुड़ पर GST रेट 28 परिशत से घटा करके 5 परिशत कर दिया गया, ये एक फैक्ट है, बाउनवी वेटेक में निर्णे लिया गया है, याद रखेगा इस इसकार 2023 इनको प्रदान किया गया है, अर्थ व्योस्था में महिलाओं की भूमिका पर शोध इन्होंने किया है, इसके लिए जानी आती है, ये प्रशन पूछेगा, स्पेस्फिक प्रशन हो सकता है, याद रखेगा इसको, UPSC वाले विशेशकर, भारती भाषा उत्सो, सि 28 सितंबर 2023 से ध्यानक है, 28 सितंबर 2023 से इसले महत्पूर्ण है क्योंकि इस महोसो की उस्सो की शुरुवात लखनव उत्तरवदेश से हुई थी, तो 28 सितंबर 2023 से 11 दिसंबर 2023 तक 75 दिनों का ये भारती भाषा उस्सो मनाया जा रहा, इसका विशेश जो महत्व है, वो ये है कि पूरे देश को जो एक भाषा संबंदी भाषावाद है, जो विभिन राज्यों को अलग करता है, तमिलियन्स यो है, वो हिंदी भाषी राज्यों से, कहीं ने कहीं हिंदी भाषा से नफरत करते हैं, इस नफरत की भावनाओं को प्रेम में तबदिल करना, में बदलना तो भारती भाषा उत्सों का ये उद्देश है शिक्षा मंत्राले भारत सरकार के द्वारा 28 सितंबर 2023 से 11 दिसंबर 2023 तक इसको मनाया जा रहा है इसकी जो थीम है याद रखेगा भाषाएं अनेक भाव एक भाषाएं अनेक भाव एक 30 सितंबर और एक अक्टूबर 2023 को दो दिन ध्यान रखेगा नई दिल्ली में भाषाव परद्योकी पर शिखर सम्मिलन आयजित हुआ कहाँ पर नई दिल्ली में ये प्रश्ण आएगा ही आएगा अब ये 11 दिसंबर तक क्यों मनाया जा रहा है इसके पीछे कारण है ठीके क्या कि प्रसिद तमिल कभी जिसको महा कभी भी कहा जाता है और राष्टिय आंदोलनों में इन्होंने हिस्सा लिया था सुब्र मर्डियम भारती जिनकी जैनती 11 दिसंबर को होती है और इनकी जैनती को भारती भाषा दिवस के रूप में भारती भाषा दिवस के रूप में भारती भाषा दिवस के रूप में भारती भाषा दिवस मनाया जाएगा और सुब्र मर्डियम भारती की ये जैनती हो तो भारे सरकार कहीं ने कहीं आप इसके पीछे मोटिव आपको समझ में आ रहा होगा कि सबसे आदा जो विरोध करते हैं हिंदी भाषा का वो तमिलियंस होते हैं बाकी भाषाओं वाले भी थोड़ा बहुत विरोध करते हैं लेकिन सबसे आदा विरोध तकड़ा विरोध जो सुनिश्यत करने वाली बंधुता क्या राष्ट की एकता और खंडता सुनिश्यत करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए राजसरकार कारे करेगी लोग कारे करेंगे हम भारत के लोग से ये हमारा उद्देश्य का हमारे समिधान की सुरुवात होती है तो इसमें हम में तबदील करने के लिए इस तरह के प्रयास हमेशा करते रहने चाहिए भारत सरकार की तरफ से भी और राज सरकारों की तरफ से भी होना चाहिए दोनों तरफ से होना चाहिए ये फैक्ट यूपी के लिहाज से बहुत महत्पूर है कि 28 सितंबर को जब ये शुरू हुआ था उत्सव तो कहां से शुरू हुआ था लखनव उत्तरपदेश से नीमच जिला मद्यपदेश में स्थित है यहां भारत की सबसे बड़ी पंप भंडारन परियुजना आरम हुई है ग्रीन को गुरूप के द्वारा ये परियुजना स्थापित की गई है कहां नीमच जिला मद्यपदेश में नई दिल्ली में सेना कमांडरों का समयलन आज से 16 अक्टूबर से 20 अक्टूबर 2013 तक आयोजित हो रहा है कहाँ पर नई दिल्ली में 17 वार्षिक परिटन शिखर समयलन का आयोजिन कहाँ पर किया गया मुंबई में UAE के अबुधाबी में International Council on Archives Congress का आयोजिन हुआ कहाँ पर अबुधाबी में इस सब वन लाइनर फैक्ट हैं वन लाइनर में ही आएंगे Infinity 2023 बहुत महत्पूर है नोएडा उत्तरवदेश में आयजित हुई Infinity 2023 ये दरसल वार्षिक प्रद्योकी सिखर समयलन का नाम है तो छठा वार्षिक प्रद्योकी सिखर समयलन Infinity 2023 कहाँ पराईजित हुआ नोएडा उत्तरवदेश में I.O.R.A. इंडियन ओशन रिम एस्सोसियेशन इसके 23 में मंतिपरिशत बैठक कायोजन कोलंबो शिलंका में संपन हुआ शिलंका ने इसके साथ ही बांगला देश से अध्यक्षता ग्रहन कर ली अब ये मंतिपरिशत जो होता है I.O.R.A. का ये सबसे बड़ा निकाय सबसे शक्तिशाली निकाय है नेड़े कारी संस्था है सबसे बड़ी I.O.R. की शिलंका अब इसका अध्यक्ष हो गया है दो वर्षों के लिए और भारत दो वर्षों के लिए उपाध्यक्ष हो गया है 1995 में दरसल नेलसन मंडेला भारत आये थे और उन्होंने हिंद महासागर सहयोग के लिए हिंद महासागर देशों को एक साथ आने की बात कही थी भारत में ही और इसके बाद 1997 में बाचीत के दोरों के बाद इसकी अस्थापना हो गई थी इसके 23 अदसे हैं वरतमान में इसका सचीवाले मौरिशस में अर्थाद मुख्याले इसका मौरिशस में है ठीक है? तो इतनी बातें आपको याद रखनी हैं आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद